दोस्तों, BODMAS क्या है ये जानने से पहले हम ये जानेंगे BODMAS क्यों है, क्या जरूरत है उसकी। तो अगर मेरे पास ये सवाल है, देखो ये एक सवाल, एक सा ही सवाल है, लगभग सेम सवाल है बिल्कुल, लेकिन अगर मैं इसे सोल्व करता हूं, मैं पहले क्या है इस चीज़ को सोल्व कर लेता हूं, तीन तिया नौ, तो मेरे पास आ जाएगा नौ भाग नौ, इसका आंसर क्या आ जाएगा, उत्तर जो इसका एक आ जाएगा। अगर मैं इधर से सोल्व करता हूं, पहले क्या है, पहले मैं भाग दे देता हूं, डिवाइड कर लेता हूं, तो तीन आ जाएगा, उसके बाद जो बचा तीन, तो तीन तिया क्या हो जाएगा, नौ आ जाएगा। तो दोनों केस में क्या है, आंसर हमारे अलग-अलग आ रहे हैं। तो ऐसा क्यों है? क्योंकि एक चीज में तो क्या है BODMAS लगा है और एक सवाल में BODMAS नहीं लगा है, तो इसमें से दोनों में से एक गलत है, एक सही है। अब आपको ये कमेंट करके बताना है कि आपको क्या लगता है कौन से वाला सही है, ये ए है, ए सही है कि मैं इसका नाम बी दे दूं कि बी सही है। ये कमेंट करके आप बताओगे तो ही चैप्टर में आगे इंटरेस्ट बनेगा। इस, इसका आंसर मैं अभी थोड़ी देर बाद इसे समझाने के बाद आपको ये समझ में आएगा। तो शुरू करते हैं, क्या है ये। BODMAS को जानने के बाद जो आपने अभी कमेंट किया है आंसर, उससे आप अपने आप ही पता चल जाएगा कि दोनों में से सही कौन सा था। तो अब हम बात करते हैं, तो सबसे पहले हम बात करें, देखो इनका मतलब क्या होता है। अगर मैं मतलब की बात करूं तो पहले मैं क्या है ये ले लेता हूं नीचे वाले, तो डी से क्या हो जाता है डिवाइड, मतलब कि भाग, मल्टीप्लाई मतलब कि गुणा, ए से क्या हो जाता है एडिशन या फिर ऐड मतलब कि क्या है जोड़, एस से क्या हो जाता है सबट्रैक्ट, सबट्रैक्ट मतलब कि घटा, ये हो जाता है। अब ये क्या है, जितना जो ऊपर है, जिसका लेवल ज्यादा बड़ा है, मैं मान लूं एक दो तीन चार, तो जो जितने पायदान ऊपर है वो पहले आएगा। मतलब कि अगर मैं सवाल लिखता हूं पांच गुणा पांच भाग पांच माइनस पांच प्लस पांच, काफी बार यह सवाल एग्जाम में आ चुका है। तो इसे कैसे सोल्व करूंगा मैं, देखो क्या यहां से मैं चलूंगा, मुझे चलना है ऊपर से नीचे की ओर, ठीक है, जो जितना ऊपर उसकी पावर उतनी ज्यादा, जिसकी पावर ज्यादा उसे पहले सोल्व करना है। तो पहले क्या आ रहा है, डिवाइड आ रहा है, डी आ रहा है। तो सबसे पहले क्या है, इन दोनों को मैं सोल्व करूंगा तो मेरे पास क्या आ जाएगा, पांच भाग पांच करूंगा तो एक आ जाएगा। अब हमारे पास सवाल कुछ ऐसा दिखेगा, अब क्या है, भाग के बाद क्या आ रहा है, गुणा आ रहा है, तो हमारे पास गुणा है तो गुणा को सोल्व करेंगे उसके बाद, तो मेरे पास आ गया पाँच एकम पाँच। अब सवाल कुछ ऐसा दिखेगा। अब हमारे पास ये आ गया, तो अब इसमें क्या है, देखो यहाँ पे क्या है, पाँच माइनस का है और ये वाले इस वाले पाँच के से पहले कोई निशान नहीं है, तो जब कोई निशान नहीं होता तो उससे पहले क्या है, प्लस होता है। तो प्लस प्लस वालों को मैं जोड़ लूँगा, पाँच और पाँच दस, और दस में से क्या है पाँच घटाऊंगा तो मेरे पास पाँच आ जाएगा। हम ऐसे भी कर सकते थे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है कि मैं पाँच में से पाँच गया, ये कट जाएगा और बचेगा पाँच। तो ये हो जाता है डिवाइड मल्टीप्लाई सब्ट्रैक्ट। तो इस सवाल के बाद एक और सवाल ले लेते हैं। तो हमारे पास कुछ ऐसा सवाल है, तो इसका सॉल्व करने के बाद क्या आएगा, देखो यहाँ पे क्या है, सारे के सारे क्या है, डिवाइड है, भाग है। तो इसमें जब कभी भी भाग ऐसा सवाल आए या कहीं भी भाग हो, तो भाग के बाद वाला नंबर, तो भाग के बाद वाला नंबर यहाँ क्या है, पाँच है, तो वो किसमें बदल जाएगा, वो बटे में बदल जाएगा। जैसे पाँच बदल जाएगा एक बटे पाँच में, और अगर एक बटे पाँच होता तो वो किसमें बदल जाता, पाँच में। हमारे पास दस है तो दस बदल जाएगा किसमें, एक बटे दस में। हमारे पास पच्चीस है तो पच्चीस बदल जाएगा एक बटे पच्चीस में। ये बात क्लियर हुई। दूसरी बात क्या है, जो भाग का निशान है वो किसमें बदल जाएगा, भाग का निशान बदल जाएगा गुणा में। अब हमारे पास सवाल कुछ ऐसा आ जाएगा कि मैं लिखूंगा 125, तो ऐसा कैसे रहेगा, और भाग से अगले वाला नंबर किसमें बदल गया, एक बटे पाँच में, और भाग बदल गया गुणा में। अब आगे की तरफ चलते हैं, आगे क्या है, फिर से वही चीज है, भाग है तो भाग किसमें बदल जाएगा, गुणा में, और उससे अगले वाला नंबर किसमें बदल जाएगा, एक बटे पाँच में। सेम ऐसे ही करेंगे, भाग है यहाँ पे तो भाग बदल जाएगा किसमें, भाग बदल जाएगा गुणा में, और उससे अगले वाला नंबर किसमें बदल जाएगा, एक बटे पाँच में। तो हमारे पास कुछ ऐसा दिखने वाला बन जाएगा, 125 गुणा एक बटे पाँच गुणा एक बटे पाँच गुणा एक बटे पाँच। इसे काट लेते हैं, इसे मैं काटूंगा तो मेरे पास पाँच से कटेगा ये, पाँच पंजे पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस, तो ये इसे पूरा के पूरा ले डूबेगा, हमारे पास क्या बचेगा, एक, इसका आंसर आ जाएगा। तो ये डिवाइड का कॉन्सेप्ट होता है। तो जब भी डिवाइड करना होता है हमें, तो हमें एक, एक बात याद रखिएगा कि हमें लेफ्ट टू राइट चलना होता है, इस दिशा में, इस दिशा में चलेंगे, मतलब उल्टे हाथ से सोल्व करना शुरू करेंगे सीधे हाथ की तरफ को, ठीक है। आगे कॉन्सेप्ट पढ़ते हैं।
तो मैं आगे कॉन्सेप्ट पढ़ूं तो क्या है bodmas. Bodmas की पहले जो bodmas है वो अपने आप में ही चैप्टर है। देखो बी का क्या मतलब होता है, ब्रैकेट। हम इसके बारे में अभी थोड़ी देर में बात करेंगे, तीन तरह के ब्रैकेट होते हैं। ओ का मतलब क्या होता है, ऑर्डर, जिसमें कि ऑफ आ जाता है, इसके बारे में हम बात करेंगे। तो पहले हम क्या है इन चारों के बारे में बात कर लेते हैं जो कि क्या है बेसिक है हमारे। डी का मतलब क्या हो जाता है, डिवाइड मतलब भाग। एम का मतलब क्या हो जाता है, मल्टीप्लाई मतलब गुणा। ए का मतलब क्या हो जाता है, ऐड मतलब कि जोड़। सब्ट्रैक्ट, एस से सब्ट्रैक्ट मतलब कि घटा। तो अगर मेरे पास एक छोटा सा सवाल मैं ले लूं कि पाँच माइनस पाँच गुणा पाँच प्लस पाँच भाग पाँच, अगर आपने इसमें छोटी सी भी गलती कर दी तो आपका उत्तर गलत हो जाएगा। इसमें क्या है कि मान लो आपने पहले क्या कर दिया, पाँच गुणा पाँच कर दिया, तो आपका उत्तर निराला ही आएगा कुछ सबसे। अगर आपने क्या है पाँच माइनस पाँच कर दिया पहले, तो ये कितना हो जाएगा, जीरो, और जीरो गुणा पाँच से होगी तो वो भी जीरो हो जाएगा, तो इसमें भी उत्तर अलग आएगा। तो हमें करना क्या है, इसलिए इस सवाल को सोल्व करने के लिए या इस तरह के सवाल को सोल्व करने के लिए हमें ज़रूरत पड़ती है bodmas की। ठीक है, तो bodmas के अनुसार क्या होता है, जो जितना ऊपर है, जो जितना ऊपर है इस लिस्ट में या जिसका लेवल ज़्यादा है उसे हम पहले सोल्व करेंगे। मतलब कि अगर यहाँ पे हमारे पास डिवाइड है, मल्टीप्लाई है, ऐड है, सब्ट्रैक्ट है सवाल में, जैसे कि इसमें है, ठीक है, भाग भी है, गुणा भी है, जोड़ भी है, घटा भी है, सब कुछ है इसमें। तो इसमें क्या है, सबसे पहले हमें भाग करेंगे, फिर गुणा करेंगे, फिर ऐड करेंगे, फिर सब्ट्रैक्ट करेंगे। मान लो अगर क्या है उसमें ऐड नहीं है, ठीक है, इसमें सब जोड़ नहीं है, तो हम क्या करेंगे, सीधा मल्टी डिवाइड करेंगे, गुणा करेंगे और सीधा फिर घटा देंगे। ठीक है, जो नहीं है उसे छोड़ देंगे, उसे नीचे वाले लेके चलेंगे। सवाल से समझते हैं क्या है। अब हमारे पास क्या है, सब कुछ है, लेकिन इसके अनुसार सबसे पहले क्या आता है, भाग आता है। सबसे पहले हमें भाग करना होता है, भाग के बाद गुणा करना होता है, गुणा के बाद जोड़ना घटाना। ठीक है, तो पहले भाग, फिर गुणा, फिर जोड़ घटा चलता रहेगा। तो पाँच को पाँच से मैं भाग करूंगा तो मेरे पास क्या आ जाएगा, एक आ जाएगा। क्लियर। अब हमारे पास सवाल कुछ ऐसा दिखने वाला बन गया, पाँच माइनस पाँच गुणा पाँच प्लस एक। ठीक है, ये मैंने ऊपर से उतार दिया, ये वाला डिब्बा हमने क्या है सोल्व कर दिया। अब हम क्या करेंगे, अब हमारे पास क्या है, मल्टीप्लाई है, ऐड है, सब्ट्रैक्ट है। तो इसके अनुसार मल्टीप्लाई है, मल्टीप्लाई है, ऐड है, सब्ट्रैक्ट है। तो सबसे ऊपर क्या आ रहा है, सबसे ऊपर आ रहा है मल्टीप्लाई गुणा। तो हम सबसे पहले गुणा करेंगे। तो मैंने इन दोनों की गुणा करी तो पाँच गुणा पाँच मेरे पास क्या आ गया, पाँच पंजे पच्चीस आ गया। अब यहाँ क्या था, पाँच था और प्लस एक था।
अब देखेंगे यहाँ पे, देखो जो प्लस प्लस के हैं, देखो यहाँ पे कोई साइन नहीं है पाँच से पहले, तो हम इसे प्लस मान लेंगे। अगर किसी नंबर से पहले प्लस माइनस नहीं लिखा हुआ तो हम उसे प्लस मानते हैं। क्लियर? अब क्या है, जो प्लस प्लस का है उसे जोड़ लेंगे, तो पाँच चार एक कितना हो जाएगा, छः माइनस पच्चीस, तो मेरे पास क्या बचा, उन्नीस बच गया। अब 19 बच गया, 19 देखो यहाँ पे क्या है, अब हमें देखना है बड़ा कौन सा है दोनों में से, बड़ा 25 है, 25 क्या लिए हुए है, माइनस लिए हुए है, तो यहाँ पे जो बड़ा संख्या होती है उसी का साइन लगता है, तो इसका माइनस उन्नीस आ जाएगा। अब हम बात करते हैं, देखो अगर हमारे पास ऐसा सवाल है, मान लो 25% ऑफ 100 भाग दो, अब इसमें क्या करेंगे, ये सवाल है हमारे पास, इसमें क्या करना होता है, देखो ध्यान से देखो। अब ओ का मतलब यहाँ पे क्या आ जाता है, ऑर्डर आ जाता है, ठीक है, यहाँ पे ऑर्डर लिखा हुआ है, ऑर्डर। अब ऑर्डर में क्या क्या चीज आ जाती है, ऑर्डर में आ जाता है ऑफ, स्क्वायर या क्यूब, या इसे मैं सीधा ही पावर लिख देता हूं, तो ऑफ क्या आ जाती है, पावर, रूट, ये सब आ जाता है ऑर्डर में। अब ऑफ इसमें सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, तो ऑफ का क्या मतलब होता है, हिंदी में क्या आएगा, का, और इसका क्या मतलब होता है, का का मतलब होता है गुणा। इस बात को मैं अभी समझाता हूं। तो यहां पे क्या लिखा हुआ है, ऑफ लिखा हुआ है, तो इस सवाल को मैं दूसरी तरीके से हिंदी में क्या लिख सकता हूं, सौ का पच्चीस परसेंट, ठीक है, बात एक ही है, पच्चीस परसेंट सौ का या सौ का पच्चीस परसेंट, एक ही बात है, हिंदी में क्या आगे पीछे हो जाता है। तो सवाल क्या है, एक ही है। अब इसे सोल्व कैसे करना होता है, देखो का का मतलब या फिर ऑफ का मतलब, ऑफ का मतलब का और का का मतलब क्या हो जाता है, गुणा, मैंने बताया था। तो ये सवाल हो जाएगा, वो हो जाएगा सौ गुणा पच्चीस। अब यहाँ क्या है, पच्चीस परसेंट है। जब भी आपको पच्चीस परसेंट लिखा हुआ दिखे तो इसको क्या है, इसको हटा के, इसको हटा के भाग सौ कर दो। तो जब भी पच्चीस परसेंट दिखे तो क्या है, जैसे कि मैंने दिखा, लिखा पैंतीस परसेंट, पैंतीस परसेंट है, तो मैं क्या करूंगा, परसेंट के निशान को हटाऊंगा, बटे सौ कर दूंगा। अगर मेरे पास है सौ परसेंट, सौ परसेंट में क्या करूंगा, परसेंट के निशान को हटाऊंगा, बटे सौ कर दूंगा, तो कितना आ जाएगा, एक आ जाएगा। अगर मैं कहूं कि सत-, पिछहत्तर परसेंट, पिछहत्तर परसेंट, तो परसेंट के निशान को हटाऊंगा, बटे सौ कर दूंगा, पच्चीस से कट जाएगा, पच्चीस दिए, पच्चीस चौके तीन बटे चार आ जाएगा। ठीक है जी, तो ये छोटा सा कॉन्सेप्ट यहीं पे क्लियर कर देते हैं। तो अब हमारे पास क्या आ गया, ये सौ से सौ कट जाएगा, तो हमारे पास जो इसका उत्तर आ जाएगा पच्चीस आ जाएगा।
अब हमारे पास ये सवाल है, ये सवाल है, ये सवाल है हमारे पास, इसे कैसे सोल्व करेंगे? अब क्या है, इसे सोल्व करने के लिए देखो क्या है, हम इसे सोल्व करेंगे, पहले इधर से ही शुरू करेंगे, लेफ्ट से चलना। तो हमारे पास है 50%, तो 50% कैसे बताया था मैंने, 50 लिखो, परसेंट का निशान हटाओ, नीचे कर दो 100, क्लियर। अब क्या है, ऑफ की बात करूं मैं तो ऑफ क्या बदल जाएगा, ऑफ बदल जाएगा गुणा में, और उसके बाद क्या है 100, और उसके बाद यहाँ पे क्या है गुणा है ही, और यहाँ पे क्या है 25%, तो परसेंट हट जाएगा बटे 100 आ जाएगा, और ऑफ किस में बदल जाएगा, ऑफ बदल जाएगा गुणा में बटे 200। ध्यान देने वाली क्या बात है, ध्यान देने वाली बात यह है, देखो अगर मैं ये वाला गुणा पहले सोल्व कर दूंगा तो हमारा सवाल गलत हो जाएगा। तो हमें क्या है, ये वाला गुणा पहले सोल्व करना है। क्यों? क्योंकि ये क्या है, ऑफ से बन के आया है। तो हमें पहले क्या है, ऑफ क्या है पहले सोल्व करना होता है, किससे, गुणा से, क्लियर। तो इसे मैं सोल्व करूंगा तो देखो मेरे पास क्या है, इसे सोल्व करूंगा तो क्या आ जाएगा, ये क्या है, ये 100 इससे कट जाएगा, तो मेरे पास क्या आ जाएगा 50, ये 100 इसे 2 से काट देगा तो मेरे पास क्या आ जाएगा गुणा, ये गुणा ऐसे कैसे ही मैंने कॉपी कर लिया, तो 25 दूनी 50, तो 50 गुणा 50 आ गया, तो मेरे पास क्या आ गया, पाँच पंजे पच्चीस, पच्चीस सौ, और दो जीरो लग जाएगी, तो ये मेरे पास आंसर आ जाता है। अब आ जाती है उस सवाल की बारी जो मैंने क्लास में सबसे पहले बताया था, तो उस सवाल को देखते हैं। देखो जो, जो ये सवाल है ये आपको कोई नहीं बताएगा, जो अब कॉन्सेप्ट में बताने वाला हूं, जिसकी वजह से बच्चों के ऐसे ही सवाल आते हैं और कोई टीचर ये चीज़ नहीं बताता और हमेशा वो गलती कर देते हैं और NEGATIVE MARKING आजकल चली रही है। तो इसे क्या करना है, अगर आपने इसका आंसर अभी तक कमेंट नहीं किया है तो पॉज करके कमेंट कर दीजिएगा। तो इसे सॉल्व करने के लिए हम क्या करेंगे, देखो जब भी कोई भी ऐसा सवाल आता है, ठीक है, यहाँ पे ब्रैकेट है, इसके बाद मैं ब्रैकेट ही समझाने वाला हूँ, पहले ये कॉन्सेप्ट समझ लीजिए। तो जब भी ऐसा सवाल आता है, ये ब्रैकेट में है 3, और अगर मैं इसे कर देता हूँ 9 भाग 3, 3 आ जाता है और 3 तिया 9, तो वो क्या हो जाता है, वो गलत हो जाता है। गलत क्यों हो जाता है, देखो जब भी कोई ऐसा सवाल आता है तो इसके बीच में यहाँ क्या है, कोई निशान नहीं है, ना गुणा का, ना भाग का, ना किसी चीज का निशान नहीं है। लेकिन क्या है, हम यहाँ पे गुणा का निशान लेके चलते हैं हमेशा जब भी सोल्व करते हैं, लेकिन यहाँ पे गुणा का निशान नहीं होता, यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे होता है ऑफ। तो अब हमारा जो सवाल बन जाता है वो बन जाता है 9 भाग 3 ऑफ 3। ऑफ का मतलब आप का भी ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है।
तो इसे मैं सोल्व करूंगा तो यहाँ पे ऑर्डर के हिसाब से, BODMAS के हिसाब से हमें क्या है, भाग से पहले, भाग से पहले हमें क्या है, ऑफ सोल्व करना होता है। क्यों? क्योंकि वो उससे ऊपर है। तो मैं इसे सोल्व करूंगा तो मेरे पास क्या आ जाएगा, मेरे पास आ जाएगा नौ भाग और ये तीन तिया कितना हो जाएगा, नौ हो जाएगा। तो ये हो जाएगा एक। तो जिस जिसने कमेंट में ए आंसर दिया था उनका सही है, और ये कॉन्सेप्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट में है, मोस्ट इंपॉर्टेंट में है। आजकल पेपर में ऐसे ही सवाल आ रहे हैं। अब हम बात करते हैं ब्रैकेट की। देखो तीन तरह के ब्रैकेट हो जाते हैं, तीन तरह के ब्रैकेट मैंने यहाँ बनाए हुए हैं, इनके नाम भी जान लो। ये क्या हो जाता है, स्मॉल ब्रैकेट या ओपन ब्रैकेट बोलते हैं इसे। इसके बाद क्या आ जाता है, कर्ली ब्रैकेट या मध्य ब्रैकेट बोलते हैं इसे, मध्य कोष्टक। उसके बाद क्या आ जाता है, बड़ा ब्रैकेट या बड़ा कोष्टक, जिसे हम बॉक्स ब्रैकेट भी बोल देते हैं। तो इसे कैसे सोल्व करना होता है, तो अगर मैं सवाल लिखूं तो अब हमें सोल्व कैसे करना होता है। जब भी कोई ऐसा सवाल आ जाए जिसमें क्या है, ब्रैकेट है इस सवाल में, जैसे कि ये सवाल है, इसमें क्या है, बहुत सारे ब्रैकेट है, तो हमें क्या करना है, हमें कुछ नहीं करना है, हमें शेर बनना है और सबसे अंदर वाले कमरे में घुस के बैठ जाना है। जैसे कि इसमें देखो, मैं ये घर है मान लो, इसमें क्या एक कमरा तो ये हो गया, एक कमरा तो हो गया ये वाला, दूसरा कमरा कौन सा हो गया, दूसरा कमरा हो गया ये वाला, तीसरा कमरा क्या हो गया ये वाला। तो सबसे अंदर वाला जो भी कमरा है, जो भी रूम है, उसे सबसे पहले घुसना है और उसका शिकार करना है। सबसे पहले हमें ये सोल्व करना है। तो इसे सोल्व करने के लिए तो यहाँ पे क्या है, गुणा है और प्लस है। BODMAS के अनुसार हमें क्या करना है, पहले गुणा करना है कि प्लस करना है, पहले गुणा करना है। तो गुणा करेंगे हम पहले, तो इसे सोल्व करूंगा तो एक पाँच पंजे पच्चीस, ये हो जाएगा पच्चीस, और यहाँ पे क्या है, प्लस पाँच कर दूंगा तो कितना आ जाएगा, तीस हो जाएगा। तो इसको मैंने सोल्व कर लिया ब्रैकेट को, तो यहाँ पे क्या आ गया, तीस आ गया। पाँच पंजे पच्चीस, पहले गुणा करी फिर पाँच जोड़ लिया तो तीस हो गया। अब क्या है, ये वाला ब्रैकेट सोल्व हो गया, लेकिन क्या है, ये अभी भी क्या है, ब्रैकेट में है और बाहर क्या है, पाँच है। मैं पहले इसकी बात करता हूं। ये सवाल कुछ इस तरह से हो गया। अब ये सवाल कुछ इस तरह से हो गया, ठीक है। अब मैंने क्या बताया था कि जब भी कोई ऐसा ब्रैकेट आए, इससे बाहर कुछ नहीं है, तो यहां पे क्या है, यहां पे ऑफ है, ठीक है। तो इसे मैं सोल्व करूंगा तो मेरे पास ब्रैकेट में ओपन कर लेता हूं, तो 300 भाग 5 ऑफ 30, मेरे पास कुछ ऐसा दिखने वाला कुछ नंबर आ गया, ठीक है। अंदर वाला ब्रैकेट हमने उसका शिकार कर लिया, खत्म कर दिया। अब क्या हुआ, अब मैं इसे सोल्व करूंगा तो यहाँ पे क्या है, दो गुणा भी है बाद में, तो यहाँ पे मैं ऑफ सोल्व करूंगा पहले भाग से पहले। क्यों? क्योंकि भाग से ऊपर क्या है, ओ है, ऑफ है मतलब। तो इसे मैं सोल्व करूंगा। ऑफ का क्या मतलब होता है, ऑफ का डायरेक्ट मतलब होता है गुणा या फिर का, का आ जाए या ऑफ आ जाए एक ही बात है, हमें गुणा करना है पहले। तो मैं करूंगा तो पाँच गुणा तीस कितना हो जाएगा, डेढ़ सौ, एक सौ पचास, और यहाँ पे क्या है तीन सौ, तो तीन सौ भाग एक सौ पचास। अब हमारे पास कुछ ऐसा दिखने वाला सवाल बचा है, इसे मैं सोल्व करूंगा तो मेरे पास क्या आ जाएगा, मैं तीन सौ को भाग करूंगा डेढ़ सौ से तो ये क्या है दो बार कट जाएगा तो दो आ जाएगा। तो मेरे पास अब क्या बचा, दो गुणा दो बचा और ये बड़े वाला ब्रैकेट बच गया, तो ये बराबर किसके हो जाएगा, चार हो जाएगा। ठीक है, तो ये हो जाता है हमारा ब्रैकेट का कॉन्सेप्ट। हमें क्या करना होता है, सबसे पहले सबसे अंदर वाले कमरे में, सबसे अंदर वाले ब्रैकेट में घुस के उसको सोल्व करना है। उसको सोल्व करने के बाद जब वो पूरी तरह से सोल्व हो जाए उसके बाद हमें बाहर निकलना है। जब वो एक नंबर बचेगा तो ब्रैकेट वहाँ पे ख़त्म हो जाता है। तो उसके बाद अगर ऐसा कुछ नंबर है जिसके बीच में कोई निशान नहीं है तो उसे ऑफ या का लेके चलना है, जिसका मतलब क्या होता है गुणा। अब हमने गुणा करी, यहाँ पे हमारे पास डेढ़ सौ आया, तो डेढ़ सौ जब आ गया तो तीन सौ से मैंने भाग किया तो दो आ गया, और बाहर क्या था ये ब्रैकेट खत्म हो गया। इस ब्रैकेट को सोल्व करने के बाद मेरे पास क्या आया था, ये दो आया था। तो जब दो आ गया तो ये खत्म हो गया, तो दो से गुणा करूंगा जो कि ये बाहर वाला था तो चार आ गया। अब हम बात करते हैं, देखो ये जो BODMAS है ये दरअसल BODMAS नहीं होता, ये होता है vbodmas. अब वी का क्या मतलब है, वी का मतलब होता है, बोलते इसे क्या है, विनकुलम। अब विनकुलम का क्या मतलब है, सीधी सी बात है, इसे हम डिनोट करते हैं बार से। अब इसका मतलब क्या है, यूज क्या है, ये बताता हूं। तो देखो अगर मैं इसी सवाल में ये विनकुलम यूज कर लूं, ठीक है, ये पांच और पांच के ऊपर विनकुलम है, अगर इसी सवाल में मैं विनकुलम यूज कर लूं तो अभी तो इसका उत्तर क्या है, चार आ रहा है, लेकिन विनकुलर लगते ही इसका पूरा का पूरा सॉल्यूशन और उत्तर भी बदल जाएगा। तो विनकुलम क्या है ये देखते हैं। तो जो पिछले वाला सवाल था उसका सॉल्यूशन मैंने मिटा दिया। अब क्या है, विनकुलम देखते हैं, विनकुलम क्या है, किस चिड़िया का नाम है विनकुलम। तो अगर मैं यहां पे विनकुलम लगा हुआ है पांच प्लस पांच के ऊपर और यहां पे क्या है गुणा पांच है, तो BODMAS के अनुसार तो हमें क्या है प्लस से पहले हमें क्या करना होता है, गुणा करनी होती है। यहाँ पे प्लस से पहले हमें गुणा करनी है, लेकिन विनकुलम लगने के बाद हमें जो विनकुलम के नीचे क्या है, इस बार के नीचे जो भी नंबर है वो पहले सोल्व करने हैं। तो पाँच प्लस पाँच क्या हो जाएगा, यहाँ पे दस हो जाएगा, और यहाँ पे क्या है गुणा पाँच थी तो ये कुछ ऐसा हो जाएगा। इसे मैं पूरे को सोल्व कर लूंगा, दस गुणा पाँच क्या आ जाएगा, यहाँ पे पचास हो जाएगा। अगर मैं यहाँ पे लिखूं नौ भाग तीन ऑफ तीन, और ये सवाल कुछ ऐसा है, ये विनकुलम है तीन नौ भाग तीन के ऊपर ऑफ तीन है। अब हमें पता है हमें ऑफ मतलब कि का या गुणा ये सोल्व करना होता है भाग से पहले, लेकिन क्या यहाँ पे विनकुलम आ जाने की वजह से तो पहले हमें ये सोल्व करना पड़ेगा। तो नौ भाग देंगे हम तीन से तो तीन आ जाएगा, फिर हम ऑफ करेंगे तो तीन तीन नौ आएगा इसका। तो ये रोल होता है विनकुलम में। ऐसे ही हमने यहाँ किया, यहाँ विनकुलम था किसके ऊपर, पाँच और पाँच के ऊपर, तो पहले हमने ये सोल्व किया, उसके बाद गुणा पाँच था, गुणा पाँच किया तो पचास आ गया। अब इस सवाल को मैं सोल्व करूंगा तो ये सवाल कुछ अब देखने में ऐसा बन गया, ये सवाल कुछ ऐसा बन गया। अब क्या है, यहाँ पे ब्रैकेट के बाहर कोई निशान नहीं है तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ऑफ हो जाएगा। जैसे कि हमने बात की थी, ऑफ का मतलब का होता है और दोनों का मतलब क्या होता है, गुणा होता है। तो 50 गुणा 5 करूंगा तो कितना हो जाएगा, पाँच पंजे पच्चीस, एक जीरो चिपका दी। अब क्या है, 300 है यहाँ पे भाग में, तो हमारे पास अब कुछ ऐसा दिखने वाला सवाल हो गया। इसे मैं सोल्व करूंगा तो अगर मैं 300 को मैं भाग करता हूं किससे, 250 से, तो एक जीरो से एक जीरो कट जाती है, पाँच छंग तीस, पाँच पंजे पच्चीस, तो छः बटा पाँच आ जाता है। तो मैं यहाँ पे डायरेक्ट इसे सोल्व करके क्या आ जाएगा, छः बटा पाँच आ जाएगा। अब यहाँ पे क्या है, दो गुणा में है, दो गुणा में है, ये ब्रैकेट हट गया। अब क्या बचा हमारे पास, बड़े वाला बॉक्स ब्रैकेट बचा या फिर बड़ा कोष्टक बच गया। तो इसे मैं सोल्व करूंगा तो कभी भी ऐसा गुणा आ जाती है फ्रैक्शन में तो ऊपर वाले के ऊपर से गुणा कर दो, तो छः दूनी बारह बटे पाँच इसका आंसर हो जाएगा। तो आपने देखा कि इसका उत्तर विना कुलम लगाते ही बदल गया। पहले क्या आ रहा था, पहले इसका आंसर क्या आ रहा था, चार आ रहा था, लेकिन बिना कुलम बना लगाने की वजह से, बार लगाने की वजह से अब इसका उत्तर बारह बटे पाँच आ रहा है। अब एक और चीज कॉन्सेप्ट बता देता हूं आपको जाते जाते, जिससे कि आपकी कैलकुलेशन थोड़ी फास्ट हो जाएगी। अगर मैं लिखूं कि 10 प्लस पाँच माइनस पाँच, अगर मैं इसे BODMAS के अनुसार सोल्व करूं तो पाँच और पाँच पहले हमें जोड़ना होता है, तो मैंने जोड़ा पाँच और दस कितना हो गया पंद्रह, माइनस पाँच करूंगा तो इसका उत्तर क्या आ जाएगा, दस आ जाएगा। मान लो मैं BODMAS फॉलो नहीं कर रहा हूं और पहले कर देता हूं क्या, पहले मैं माइनस कर देता हूं, तो पहले मैंने माइनस किया तो पाँच में से पाँच गया जीरो, तो दस प्लस जीरो बचा, जिसका मतलब क्या होता है, दस ही होता है। तो दोनों केस में क्या है, दोनों केस में आंसर क्या है हमारा, दस ही आ रहा है। तो इस चीज़ से हमें ये पता चला कि जो ऐड और सब्ट्रैक्ट होता है, ऐड और सब्ट्रैक्ट, इन दोनों की गहरी यारी होती है, गहरी दोस्ती होती है। तो आपस में एडजस्ट कर लेते हैं। वो ऐड कहता है कि चल यार पहले तू सोल्व हो जा, कोई दिक्कत नहीं है। तो आपस में ये पहले हम सब्ट्रैक्ट भी कर सकते हैं, घटा सकते हैं या जोड़ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, आंसर हमारा सेम आने वाला है।
तो सिंप्लीफिकेशन की, सरलीकरण की आज हमने क्लास की BODMAS की। इससे पहले हम क्या क्या कर चुके हैं, फ्रैक्शन कर चुके हैं, भिन्न, भिन्न को जोड़ना, घटाना, गुणा करना, भाग करना, भिन्न की पावर लेना, भिन्न को दशमलव में कैसे बदलते हैं। उसके बाद हमने भिन्न चैप्टर कंप्लीट करने के बाद फिर आए, हम आए दशमलव पे, डेसिमल पे। हमने सीखा दशमलव को जोड़ना, घटाना, गुणा करना, भाग करना, दशमलव की पावर लेना, दशमलव का रूट लेना और दशमलव की कैसे, दशमलव की जो दशमलव होती है वो शिफ्ट करना, ये सब हमने सीखा। दशमलव के बाद फिर हमने किया L H S R H S, जो कि पिछली लास्ट वीडियो थी L H S R H S. L H S R H S में क्या था कि किस संख्या को अगर बराबर से दूसरी तरफ ले जा रहे हैं तो प्लस माइनस में बदल जाता है, माइनस प्लस में बदल जाता है। वैसे ही गुणा को अगर हम इज इक्वल टू से दूसरी तरफ ले जा रहे हैं, बराबर से दूसरी तरफ ले जा रहे हैं, तो गुणा भाग में बदल जाएगा, भाग गुणा में बदल जाएगा। उसके बाद हमने BODMAS यहाँ पे किया है। तो ये सब सिंप्लीफिकेशन का ही एक पार्ट है। अब इसके बाद हम सिंप्लीफिकेशन सरलीकरण के ऐसे सवाल करेंगे जो पिछले सालों एग्जाम में आए हुए हैं, एंट्रेंस एग्जाम में या फिर सरकारी नौकरी के एग्जाम में। हम एक निचले स्तर से लेके बेसिक लेवल से लेके एक ऐसे एडवांस लेवल तक करेंगे सिंप्लीफिकेशन कि आपको उससे ऊपर का कोई भी सवाल एग्जाम में देखने को नहीं मिलेगा। तो मिलते हैं अगली वीडियो में सिंप्लीफिकेशन में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।